राजस्थान में लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर अब बाड़मेर, जैसलमेर, बालोतरा लोकसभा सीट की लड़ाई रोचक बनती नजर आ रही है, क्योंकि शिव से निर्दलीय विधायक रविंद्र सिंह भाटी ने मंगलवार को बाड़मेर स्थित आलोक आश्रम में आयोजित सर्व समाज की बैठक के दौरान लोकसभा चुनाव में निर्दलीय उतरने का ऐलान कर दिया। रविंद्र सिंह भाटी बाड़मेर जैसलमेर लोकसभा सीट पर अब निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे। चुनाव लड़ने का फैसला उन्होंने अकेले नहीं लिया, बल्कि उन्होंने अपने समर्थकों और कार्यकर्ताओं के बीच जाकर इस बात का फैसला किया। साथ ही नामांकन भरने की तारीख का भी ऐलान कर दिया। सर्व समाज की बैठक के दौरान आलोक आश्रम में एकत्रित भीड़ को देखकर कहा जा सकता है कि रविंद्र भाटी ने चुनाव लड़ने को लेकर उनके समर्थक भी काफी उत्सुक नजर आ रहे हैं। वह लगातार भाटी के समर्थन में लोकसभा चुनाव में उतरने की मांग कर रहे थे। रविंद्र सिंह भाटी के समर्थन में काफी सोशल मीडिया पर ट्रेंड भी चल रहे हैं, जिसके बाद अब भाटी ने चुनाव लड़ने का फैसला कर लिया। भाटी ने कहा, सब कुछ दांव पर लगा रहा हूं। रविंद्र सिंह भाटी लोकसभा चुनाव 2024 में उतरने के अहम फैसले को लेकर सर्व समाज की बैठक बुलाई थी। इसी बैठक के बाद भाटी ने चुनाव लड़ने का ऐलान किया। रविंद्र भाटी ने चुनाव लड़ने की घोषणा के साथ ही अपने सभी समर्थकों के बीच कहा कि उनकी इस बात को सुनकर समर्थकों ने हाथ खड़े किए और कहा कि हम भी रविंद्र सिंह हैं। इसके साथ ही रविंद्र दिल्ली जाएगा के नारे लगने लगे। रविंद्र सिंह भाटी ने फिर समर्थकों से पूछा कि सभी तैयार हो, आपका मन क्या है, चुनाव लड़ें, क्योंकि मेरी गाड़ी में रिवर्स नाम का गियर नहीं है। मैं 26 का हूं और इस लड़के को जो मिलना चाहिए उससे दुगना मिल चुका है। रविंद्र भाटी ने कहा, आप सबसे निवेदन है कि आने वाले दौर में कई कठिनाइयां आएंगी, उन सबसे लड़ने के लिए आपका भाई तैयार है। मैं केवल उसी शर्त पर लड़ूंगा कि आप अनुशासन के साथ छत्तीस कौम की भावना को साथ लेकर चलें। मैं तो लड़का हूं, लड़ने के लिए तैयार हूं, क्या आप तैयार हो? चार अप्रैल को कराएंगे नामांकन। रविंद्र भाटी ने ऐलान किया है कि चार अप्रैल को नामांकन करवाऊंगा। चार अप्रैल नामांकन की आखिरी तारीख है। नामांकन रैली ऐसी हो कि पूरे भारत को पता चल सके कि नामांकन भरा गया है।